नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, Uttarakhand के बीएससी नर्सिंग कोर्स के एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनगोइंग है 2024 सेशन के लिए। तो मैंने डिटेल में सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी बता रखी है, आप चैनल पे जाके आप वीडियोस देख लीजिए। ये मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है Uttarakhand नर्सिंग एंड पैरामेडिकल से रिलेटेड। तो जो भी आपके डाउट हो सारे डाउट इन वीडियोज़ में क्लियर कर रखे हैं। इस प्लेलिस्ट में सारे के सारे वीडियोज़ आपको अवेलेबल करवा रखे हैं। आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, आपकी फीस वगैरह, तो एग्जाम पैटर्न, आपको कौन सी बुक्स रीड करनी है, सारी चीज़ें आपको इसमें बता रखी है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी जो गवर्नमेंट की कॉलेज है वो कितनी है। Uttarakhand में अगर आपको बीएससी नर्सिंग में एडमिशन लेना है तो आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होता है और उस एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे ही आपको Uttarakhand की सभी बीएससी नर्सिंग की प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट का इस तरीके की मैसेज आते हैं कि सर मुझे वो कॉलेज ऐसे बता रहे हैं कि आपका डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा, आप इतना पैसा दे दो। ऐसे चक्कर में पढ़ना मत बिल्कुल भी, मैं अभी बता रहा हूँ आपको, क्योंकि लास्ट ईयर भी कुछ ऐसा ही हुआ था। जो बीच में जो मीडिएटर होते हैं वो पैसे ले लेते हैं, फिर डायरेक्ट वाला सिस्टम अब बंद हो चुका है। आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होगा और उसमें आपका मेरिट के बेसिस पे एडमिशन होगा, चाहे गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो। और 2024 के लिए ऑलरेडी आपकी एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनगोइंग है। जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया वो फॉर्म फिल कर दीजिए। मैंने लास्ट डेट वगैरह, आपका एग्जाम डेट वगैरह वो सारी डिटेल में बता रखी है। आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका नौ छः दो हज़ार चौबीस, नौ जून को आपका एग्ज़ाम होगा। तो आज से आपका ये मान के चले कि ऑलमोस्ट 20 दिन का समय बचा है बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए। 10 बजे से 12 बजे के बीच में आपका पेपर लगेगा, ओएमआर बेस्ड रहेगा। मैंने पेपर पैटर्न वगैरह, सिलेबस वगैरह सब कुछ बता रखा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपकी जो गवर्नमेंट की टोटल सीट्स है वो कितनी है, गवर्नमेंट के कितने कॉलेज है। आपने फॉर्म तो फिल कर दिया, अब आपका जो मेन टारगेट है, मेन गोल है वो ये रहेगा कि आप अच्छा स्कोर लेके आए और उस स्कोर के बेसिस पे आपको टॉप की गवर्नमेंट कॉलेज मिले। अब आपको यही पता नहीं है कि कितनी गवर्नमेंट कॉलेज है और कौन से गवर्नमेंट कॉलेज में कितनी कितनी सीट है। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे कि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आपके Uttarakhand के नर्सिंग और पैरामेडिकल से रिलेटेड में अपडेट आपको प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। ये आप HNBUMU one आप टाइप करेंगे तो ये आपका चैनल आ जाएगा और इसे आप ज्वाइन कर लीजिए। मैं समय समय पर इस पर सारी अपडेट आपको नर्सिंग और पैरामेडिकल से रिलेटेड, केवल Uttarakhand के कैंडिडेट इसे ज्वाइन करें, अदर स्टेट के नहीं। अदर स्टेट की इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ नहीं मिलेगी, केवल Uttarakhand के कैंडिडेट इसे ज्वाइन कर ले, जिससे कि आपको समय पर सारी अपडेट मिलती रहे। अब देखो बात करते हैं गवर्नमेंट कॉलेज की कि आपके Uttarakhand में गवर्नमेंट की टोटल कितनी कॉलेज है। तो टोटल आपकी यहाँ पे आठ कॉलेज है गवर्नमेंट की, बाकी प्राइवेट तो है ही बहुत सारी। प्राइवेट के बारे में भी मैं सेपरेट वीडियो में बात करूंगा, जब आपकी काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगी उस टाइम पे मैं आपको बता दूंगा कि कौन कौन सी कॉलेज है वो बेस्ट है, जो टॉप एजुकेशन है या जो टॉप फैसिलिटी है वो प्रोवाइड करवाती है। तो काउंसलिंग के टाइम पे वो इन्फॉर्मेशन भी आपको मैं सेपरेट वीडियो में प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ पे आप बात करेंगे, सबसे पहले यह है आपका दून कॉलेज, जो दून कॉलेज के नाम से भी जाना जाता है। ये स्टेट कॉलेज ऑफ नर्सिंग है, देहरादून में है, ये देहरादून में है। इसमें बीएससी नर्सिंग की टोटल कितनी सीट है? 60 सीट है, 60 ही सीट है। तो ये सभी का ड्रीम होता है कि गवर्नमेंट कॉलेज में उनका एडमिशन हो। तो आपको ये भी जानना जरूरी है कि गवर्नमेंट की टोटल कितनी कॉलेज है और उनमें कितने टोटल सीट्स है। उसी के बेसिस पे ही आप कंपटीशन को फाइट कर पाएंगे। आपके दिमाग में एक साइकोलॉजी ये बनाई हुई इतनी सीटें हैं तो इसके लिए कितनी प्रिपरेशन की ज़रूरत है, आपको कौन सी चीज़ आपको रीड करनी है। सेकंड कॉलेज है आपकी गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ नर्सिंग की न्यू टेहरी में, आपकी जो डिस्ट्रिक्ट टेहरी है वहाँ पे है और इसमें आपकी जो सीट है वो 40 सीट है। थर्ड है आपकी गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ नर्सिंग है, ये है आपकी डिस्ट्रिक्ट पिथौरागढ़ में। पिथौरागढ़ में जो आपकी कॉलेज है उसमें भी आपकी 40 सीट है। अल्मोड़ा में जो आपकी गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें भी आपकी 40 सीट है। और नेक्स्ट आपकी गवर्नमेंट कॉलेज है वो चमोली में जो गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें भी आपकी 40 सीट है। हल्द्वानी में जो आपकी गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें आपकी 50 सीट है, इसमें 10 सीट आपकी ज़्यादा देखने को मिलेगी। और जो पौड़ी गढ़वाल में है गवर्नमेंट कॉलेज उसमें आपकी 60 सीट है। सबसे ज़्यादा सीट आपकी यहाँ पौड़ी गढ़वाल में और दून कॉलेज है उसमें आपको देखने को मिलेगी। और एक आपका जो अब की बार ऐड किया गया चंपावत में, उसमें आपकी टोटल 33 सीट यहाँ पे रखी गई है। अब इनको अगर आप काउंट करेंगे तो आपकी जो टोटल सीट होती है वो होती है 363। अब इन 363 के लिए ही सारे के सारे जो कैंडिडेट हैं वो मारामारी करते हैं, इन्हीं के लिए अपना पूरा जोर लगाते हैं, स्टडी इन्हीं के लिए करते हैं। बाकी मेरिट की बेस पे होता है, जो अच्छी प्रिपरेशन करता है उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाती है, अच्छा स्कोर लेके आते हैं, और जो अच्छी प्रिपरेशन नहीं करते हैं फिर उनको प्राइवेट में जाना ही पड़ता है। प्राइवेट में आपकी फीस वगैरह भी आपकी ज़्यादा लगती है। तो आपका पूरा फोकस होना चाहिए कि इन 363 में से आपकी एक सीट है वो आप अपने लिए कंफर्म कर लें। और अगर आप सही तरीके से स्टडी करेंगे तो 20 दिन आपके लिए सफिशिएंट है। 20 दिन में भी आप अपनी सही स्ट्रेटजी फॉलो करके और पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में अगर आप सही चीज़ों को पढ़ेंगे, इधर उधर आप टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, तो डेफिनेटली केवल आपको अपनी एक सीट पे फोकस करना, बाकी 362 जो सीट्स है उन पे आपको नहीं करना, वो किसको मिले किसको नहीं मिले उस पर आपको ध्यान नहीं देना, केवल एक सीट पे ही आपको ध्यान देना है। अब ये एक सीट भी कैसे मिलेगी, कंपटीशन के इस दौर में आपको अलग हट के स्टडी करनी होगी और स्मार्टनेस से स्टडी करेंगे तो ही आप अपने लिए ये एक सीट है वो कंफर्म कर पाएंगे। अब देख लीजिए आपका यहाँ पे ये सिलेबस है, 9 जून को एग्जाम होगा, 10 से 12 बजे 2 घंटे का टाइम है। सब्जेक्ट क्या क्या है, PHYSICS/CHEMISTRY/BIOLOGY, ये तो आपके 11वीं और 12वीं के पूछे जाएंगे। पेपर आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा। स्टूडेंट मात कहाँ पे खाएंगे इन दोनों सब्जेक्ट्स में, क्योंकि इंग्लिश ग्रामर पे जो बेसिक इंग्लिश ग्रामर पूछी जाती है उस पर फोकस नहीं करते, ये समझते कि इंग्लिश तो आती है, जबकि ग्रामर एक अलग पार्ट होता है और जो आप इंग्लिश लिखते हो जो व्हाट्सएप वाली वो, वो इंग्लिश अलग होती है। NURSING APTITUDE, तो आप इन दोनों सब्जेक्ट्स में आप पूरे में से पूरे मार्क्स लेके आ सकते हैं, क्योंकि सभी का पार्ट है वो इक्वल है। PHYSICS के आपके 20 क्वेश्चन आएंगे, CHEMISTRY के 20 और BIOLOGY के भी 20। ये तो आपने अच्छे से रीड की होगी 11वीं में भी और 12वीं में भी। इनको आपने बहुत कम रीड किया होगा, इंग्लिश भी आपने थोड़ी बहुत रीड की होगी, ग्रामर आती होगी लगभग स्टूडेंट्स को, लेकिन जो बेसिक इंग्लिश ग्रामर है उसी पे फोकस करना है। इंग्लिश ग्रामर में आपको ना तो कॉम्पिटिटिव लेवल की रीड करनी है ना ही एडवांस लेवल की। बेसिक इंग्लिश ग्रामर आप इजीली पंद्रह दिन में बेसिक इंग्लिश ग्रामर आप अपने अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। NURSING APTITUDE भी आप कंप्लीट कर सकते हैं, इनमें चालीस में चालीस मार्क्स लेके आ सकते हैं। अब इनकी प्रिपरेशन कैसे करें तो दोस्तों ये PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY, ये तो आप OBJECTIVE बेस पे आप अपना सिलेबस कवर करने की कोशिश कीजिए। और ये इंग्लिश ग्रामर है, ये बेसिक इंग्लिश ग्रामर और NURSING APTITUDE, इनमें से आप पूरे में से पूरे मार्क्स लेके आ-। अब इनको आपको कवर करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ई बुक्स प्रोवाइड करवा रखी है, तो आप अगर इन ई बुक्स को अच्छे से फॉलो कर लेंगे, जैसे PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY के लिए मैंने ये आपकी दोनों क्लासेज के जिस वो तीनों सब्जेक्ट इसमें कवर होते हैं OBJECTIVE बेसिस पे, ये हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए है और ये इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए है। इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के भी आप रीड कर सकते हो। इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए यहाँ पे दी गई है, ये आप देख सकते हैं। ये THEORY Based eBook है, मैं, मैं इसको अभी रिकमेंड नहीं करूँगा। ये जो THEORY Based eBook आपको दी गई है इसको आपको रीड नहीं करना, केवल OBJECTIVE बेस पे अपना सिलेबस आपको कवर करना है। अगर आप ये स्ट्रेटजी फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आप अपने लिए एक सीट है वो कंफर्म कर लेंगे। इंपॉर्टेंट है आपके NURSING APTITUDE और बेसिक इंग्लिश ग्रामर, ये दोनों चीज़ें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको तो आपको फॉलो ही करना है, क्योंकि चालीस में से चालीस मार्क्स आप इन दोनों सब्जेक्ट में ला सकते हैं इजीली और बहुत ही कम समय में। ये बहुत इजी सब्जेक्ट्स हैं, अगर आप इनको रोज़ का एक घंटा भी देंगे तो आप इजीली चालीस में चालीस मार्क्स है वो चालीस के चालीस क्वेश्चन आप इजीली कवर कर लेंगे। और रही बात PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY की, तो OBJECTIVE बेस पे ये मैंने जो हिंदी मीडियम के कैंडिडेट है और इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट है उनके लिए प्रोवाइड करवा रखी है, तो आप चाहे तो आप इनको अच्छे से फॉलो करें। अगर आपने इन तीनों को अच्छे से फॉलो कर लिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए OBJECTIVE बुक है और यहाँ पे ये इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए THEORY Based eBook यहाँ पे है, तो आप ये आप एक बार जरूर देख लीजिए। ये THEORY Based eBook है, इसको आपको अवेल नहीं करना है। और ये है आपकी NURSING APTITUDE और इंग्लिश ग्रामर। अब इनको अगर आपने अच्छे से फॉलो कर लिया, OBJECTIVE eBook, NURSING APTITUDE और इंग्लिश ग्रामर, हंड्रेड परसेंट मैं श्योरिटी के साथ कहता हूं कि अगर आपने इन तीनों को अच्छे से फॉलो कर लिया बीस दिन में पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में, तो आप अपने लिए एक गवर्नमेंट सीट है वो कंफर्म कर लेंगे। आपका सिलेक्शन है गवर्नमेंट कॉलेज में, कोई भी नहीं रोक सकता। अब इनको अवेल किस तरीके से करना है, तो प्रोसेस सभी की सेम है, मैं बता देता हूँ। ये OBJECTIVE बुक है हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए यहाँ पे, और ये है आपकी इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए। तो यहाँ पे लिंक दिया गया, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसमें अपनी डिटेल्स फिल करनी है। तो यहाँ पे आप बीएससी नर्सिंग पैरामेडिकल दोनों के लिए सफिशिएंट है, दोनों क्लासेस के और तीनों सब्जेक्ट एक ही ई बुक से आप अपना कवर कर सकते हैं।
इसमें तीनों सब्जेक्ट का पूरा का पूरा सिलेबस कवर किया गया है। इसी तरीके से इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए है और इसी तरीके से आपके जो NURSING APTITUDE और इंग्लिश ग्रामर वो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इन तीनों को फॉलो कर लिया तो 100% आप अपने लिए एक गवर्नमेंट सीट है वो कंफर्म कर लेंगे। अब आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। आप जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा, जिसमें आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है। डिटेल्स में क्या क्या, अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, अपनी active email ID, contact detail और रिव्यू एंड पे पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे रिव्यू एंड पे पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बी एस सी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा के लिए आप 3 IN ONE E-BOOK avail कर रहे हैं, जिसमें आपकी 11th और 12th क्लास का PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY का OBJECTIVE बेस पे सारा सिलेबस कवर किया गया है। इजी, मीडियम, डिफिकल्ट तीनों लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सारे के सारे क्वेश्चन इसमें से ही आपको देखने को मिलेंगे। मेक पेमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको पेमेंट के सारे ऑप्शन अवेलेबल करवा रखे हैं। पहले स्टूडेंट का ये इशू रहता था कि सर हमारे पास पेटीएम नहीं है, फ़ोन पे नहीं है, तो अब यहाँ पे आपको सारे पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल करवा रखे हैं। आप भीम यूपीआई से, गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे सारे अवेलेबल हैं। क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से। आप जैसे ही अपना पेमेंट कंफर्म करेंगे तो आपको आपकी ई बुक डाउनलोड करने का ऑप्शन प्राप्त हो जाएगा। वहाँ से ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से नहीं कर पाते तो जो ईमेल आईडी आपने फिल की थी उस ईमेल पे भी आपको एक ईमेल सेंड किया जाता है, जिसमें आपको आपकी ई बुक डाउनलोड करने का ऑप्शन प्राप्त होता है। वहाँ से भी आप अपनी ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि मैं समय समय पर आपको वहाँ पे अपडेट प्रोवाइड करवा सकूँ। फिलहाल के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।